लेट नाइन्टीज और 2010 के दशक तक इंडिया में सिर्फ दो ही चीज फेमस थी, बॉलीवुड के एक्ट्रेस और हीरो हीरोइंस या फिर पॉलिटिक्स के बड़े दिग्गज नेता। लेकिन 2015 के बाद जियो के लॉन्च के बाद और लगभग सभी के पास इंटरनेट का एक्सेस आने के बाद हम सबको एक नई फील्ड या फिर नई इंडस्ट्री डिस्कवर हुई। वेल, जहां के लोग पॉपुलैरिटी में किसी हीरो हीरोइन से कम नहीं या फिर अपने लिंक्स और बातचीत में किसी नेता से कम नहीं। जी हाँ दोस्तों, इंटरनेट और social media के फटने से हमें मिली एक नई इंडस्ट्री जहां के लोगों को इन्फ्लुएंसर बोला गया। वेल, जब बात आती है इन्फ्लुएंसर्स की तो हम इस इन्फ्लुएंसर को कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते। जी हाँ, अपनी कल्ट fan following से पहचाने जाने वाले किसी बॉलीवुड हीरो की तरह ही पॉपुलर Elvish Yadav. जी हाँ, ये वही Elvish Yadav है जिनकी fan following या फिर कहते तो इनका जो कल्ट fan base है वो आज की डेट में शायद ही किसी इन्फ्लुएंसर का हो। और इनकी गर्लफ्रेंड की तरह इनके आगे पीछे घूमने वाली इनकी कंट्रोवर्शियल लाइफ।
यादव के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है।
यादव ने अपना गुनाह कबूल कर लिया।
Have arrested YouTuber, the controversial YouTuber Elvish Yadav.
जी हाँ दोस्तों, बिग बॉस ओटीटी 2 के विनर, प्लेग्राउंड सीजन 3 के विनर, ईसीएल क्रिकेट लीग के विनर, एक यूट्यूबर, एक इन्फ्लुएंसर Elvish Yadav. वेल, इन भाई साहब की popularity का अंदाजा आप इस हिसाब से लगा सकते हैं कि अगर ये एक स्टोरी भी डाल दें तो लोग लाखों और हजारों में जमा हो जाते हैं। वैसे आप और मैं इसे मीटअप भी मान सकते हैं। कल्ट fan following ऐसी कि बिग बॉस हिस्ट्री में कोई वाइल्ड कार्ड नहीं जीता, लेकिन ये भाई साहब गए और जीत कर भी आए और आए दिन कंट्रोवर्सी से घिरे रहने वाले और बड़े बड़े केसेस को झेलने वाले।
के मुताबिक पार्टियों में सांपों का जहर मंगवाने के मामले में Elvish Yadav ने अपना गुनाह कबूल कर लिया।
तुम पे इतना टाइम है खाली?
फ्रेंडली मैच में Elvish Yadav ने मुनव्वर को झप्पी क्या पाली, बात तो मारपीट तक पहुंच गई।
Has been filed against Elvish Yadav by another content creator Sagar Thakur, who is popularly known as Maxton.
Elvish Yadav has been asked to appear before the Enforcement Directorate's Lucknow unit on July 23rd for questioning in concern with the money laundering case.
बोले तो सिस्टम, और जब बात सिस्टम की आती है तो याद आता है Elvish Yadav. अब ये लोग तो वो लोग हैं जो Elvish Yadav को सपोर्ट करते हैं, लेकिन Elvish Yadav को वहीं बड़ी संख्या में लोग हेट भी करते हैं। कोई इन्हें अनपढ़ बोलता है तो कोई छपरी और कोई इन्हें गुंडा, और कई बड़ी पर्सनालिटीज इन्हें एक्सपोज भी करती हैं। अब इन सब चीजों को देखकर कई सारे सवाल दिमाग में आते हैं। क्या Elvish Yadav ओवर हाइप्ड है? क्या Elvish Yadav की जो fan following है वो ओवर सेचुरेटेड है? क्या एल्विश को फॉलो करने वाले लोग अनपढ़ और जाहिल और गवार हैं या फिर छपरी हैं? क्या Elvish Yadav गुंडा है और सिर्फ कंट्रोवर्सीज करता है? वहीं सवाल आता है, एल्विश अच्छा तो है लेकिन मीडिया ने उसे बुरा बनाया है। आखिर इतनी कंट्रोवर्शियल लाइफ और कंट्रोवर्सीज में घिरे रहने वाले Elvish Yadav को लोग इतना प्यार क्यों करते हैं और क्यों कुछ लोग इन्हें सबसे ज्यादा हेट करते हैं? आखिर क्यों सिर्फ Elvish Yadav की ही कल्ट fan following है? Elvish Yadav इतने पॉपुलर क्यों और कैसे हुए? क्या एल्विश का सिस्टम और लाइफस्टाइल पूरा एक फेक है? ऐसे कई सवालों के जवाब इस वीडियो में हम जानेंगे। प्लीज दोस्तों एक बार थोड़ा सा समय निकाल के इस वीडियो को एंड तक जरूर देख। वेल, सब कुछ शुरुआत से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। Don't worry, biography नहीं बताऊंगा। हाँ तो दोस्तों, Elvish Yadav हरियाणा के एक छोटे से गांव वजीराबाद से आते हैं, जिनकी एक नॉर्मल सी फैमिली है। फैमिली में एक बहन है, इनके फादर एक टीचर है और इनकी मदर एक हाउसवाइफ है।
Elvish ने अपनी जर्नी की शुरुआत YouTube से की थी, जिसमें वो छोटी छोटी वाइन्स या फिर कॉमेडी वीडियोस बनाया करते थे।
हाँ बच्चों, मैंने नोट्स लिख दिए हैं, जल्दी से कॉपी कर लो सारे।
कि इन्हें स्टार्टिंग में तो सक्सेस नहीं मिली, लेकिन धीरे धीरे इनकी वीडियोस जो है फेसबुक से वायरल होने लगी और धीरे धीरे यूट्यूब पर भी इनकी वीडियोस चलने लगी। करीब एक डेढ़ मिलियन इनके सब्सक्राइबर भी हो गए थे यूट्यूब पर। वेल सब कुछ ठीक ही चल रहा था, लेकिन उस समय वो बात नहीं थी जो आज के एलविश में है। इनकी लाइफ का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट आता है दो हज़ार उन्नीस-बीस के लॉकडाउन में, जिन्हें उस टाइम का याद होगा। उस समय इंटरनेट पे एक बड़ी कॉन्ट्रोवर्सी चल रही थी यूट्यूबर वर्सेस टिकटॉकर्स की। तभी Elvish Yadav इस कंट्रोवर्सी में इन्वॉल्व होकर थोड़ी थोड़ी रोस्टिंग वीडियोस बनाना स्टार्ट करते हैं उसी समय, जो कि काफी ज्यादा वायरल भी होती
कर रहा हूँ, मतलब ये मत समझना कि मैं इनको हेट करता हूँ, बस मेरे हिसाब में अपना ओपिनियन रख रहा हूँ, अपना व्यू रख रहा हूँ कि मेरे हिसाब से जो जो कूड़ा टिकटॉक पे भर रखा है मैं उनको आप लोगों के सामने लाऊं। और आप जैसे बहुत सारे लोग होंगे जो इनको फॉलो करते हैं, जो इनको फ़ैन होगा, जो इनको टिकटॉक स्टार समझता होगा, उनको छोटी सी बात कहनी है, जली को आग कहते हैं, भुजी को राग कहते हैं। और जिस टिकटॉक पे मुजरा करने वाले को तुम स्टार समझ रहे हो।
हैं, जो कि टिकटॉकर्स के अगेंस्ट थी। वहीं से दोस्तों इन्हें काफी लोग जानने भी लगते हैं। इनफैक्ट मैंने भी इन्हें सबसे पहले उसी कंट्रोवर्सी में देखा था। आप ऐसा मान सकते हैं कि जितना फेमस ही अपनी कॉमेडी वीडियोस बनाने के लिए नहीं थे, उतना फेमस ये रोस्टिंग से होने लगे और इन्हें लोग ऐसा रोस्टर भी जानने लगे। फिर हो जाता है टिकटॉक इंडिया में बैन। अब इसी बीच एलविश ने धीरे धीरे व्लॉगिंग भी स्टार्ट कर दी थी, जिसमें वो अपनी डेली लाइफ को बताया करते थे। हाँ दोस्तों, अब ये जरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। उस समय काफी पॉपुलर व्लॉगर भी थे, जैसे कि फ्लाइंग बीस्ट, सौरभ जोशी, मुंबई के निखिल, और काफी ज्यादा पॉपुलर कॉमेडी वाइन्स में भी थे और रोस्टर्स में भी थे, जैसे भुवन बम, आशीष चंचलानी, अमित भड़ाना, कैरी मिनाटी, हर्ष बेनीवाल और भी कई यूट्यूबर। वहीं Elvish Yadav जो कि थोड़ी बहुत कॉमेडी भी करते थे, वाइन्स भी करते थे और डेली व्लॉग्स भी बनाते थे। सवाल ये आता है कि Elvish Yadav आखिर इतने पॉपुलर कैसे हुए और उनकी जो fan following है वो कल्ट में कैसे बदल गई। वेल, दोस्तों एक सीक्रेट बताऊं, एलविश का कंटेंट ना तो व्लॉगिंग है, ना ही कॉमेडी वीडियोस और ना ही रोस्ट, बल्कि Elvish Yadav खुद एक कंटेंट है। जी हाँ दोस्तों, थोड़ी देर रुकिए जरा, आपको समझ आ जाएगा। वेल, अगर आप Elvish Yadav को थोड़ा भी फॉलो करोगे तो आपको पता चला है कि जो Elvish Yadav है वो कई लोगों का ड्रीम कैरेक्टर है। जी हाँ, Elvish Yadav जिस तरह से लाइफस्टाइल जीता है, वो एटीट्यूड, वो एरोगेंस, वो सिंप्लिसिटी, वो ह्यूमैनिटी, दोस्तों मैं यारों का यार है दुश्मनों का दुश्मन। वेल, वहीं अगर आप एक फिल्मों के जो कैरेक्टर होते हैं उन्हें अगर आप डीप एनालाइज करो तो हम जो फिल्मों में देखते हैं एक वो हीरो टाइप कैरेक्टर, और अगर आप वहीं एलविश को फॉलो करते हैं, उसे देखते हैं तो आपको समझ आया है कि Elvish Yadav वो हीरो वाला कैरेक्टर ही असल में जीता है। वही एटीट्यूड, वही एरोगेंस, वही सिंप्लिसिटी और वही गुस्से के साथ। Elvish Yadav को कोई कुछ बोल दे सीधा पेल देना। वहीं दूसरी तरफ एक अच्छा इंसान भी फाउंडेशन चलाता है, लोगों को हर सैटरडे खाना भी खिलाता है, पूजा पाठ करता है, दान धर्म के साथ हमेशा खड़ा रहता है। और इसी कारण जो इनकी ऑडियंस है जो कि 16-17 से लेकर 27-28 साल के बीच मोस्ट ऑफ द है, और वो Elvish Yadav से काफी ज्यादा रिलेट कर पाती है, उसे अपने ड्रीम हीरो की तरह देख पाती है। वो एलविश के कंटेंट को नहीं, एलविश को देखती है, वो भी एज अ हीरो जो किसी से नहीं डरता, यारों का यार है, दुश्मनों का दुश्मन और एक फैमिली मैन पर्सन। लेकिन लेकिन दोस्तों ये सब जो चीजें हैं वो 100% जो उसकी कल्ट fan following है उसे जस्टिफाई नहीं करते।
जी हाँ, अगर मैं सिंपल वर्ड में कहूँ तो ये तो सिर्फ उसके बेस का 40% है। असल में जो एल्विश का कल्ट फैन बेस है वो आता है उसकी हिंदूवादी इमेज की वजह से। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नोटिस करें तो एल्विश शुरू से ही 2020, 19, 20 से ही अभी तक हमेशा ही हिंदुओं के मुद्दों और हिंदुओं के साथ हमेशा उनका स्टैंड लेता है, उनके साथ खड़ा रहता है। और मोस्टली जो कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक होते हैं जिन पे ज्यादातर इन्फ्लुएंसर दूर भागते हैं या फिर इन सब चीजों पे बात नहीं करते, एल्विश उन पर खुलकर बोलता है और ओपनली सपोर्ट करता है। इनफैक्ट दोस्तों, जो आजकल गाड़ियों के पीछे जो ट्रेंड है हिंदू नाम का स्टिकर लगाना भी कहीं ना कहीं Elvish Yadav से ही स्टार्ट हुआ है। बात यह है कि 2019, 20, 21 में कोई भी इन्फ्लुएंसर एल्विश की तरह प्रो हिंदू सेंटिमेंट डेवलप नहीं कर पाया और आज भी एल्विश हिंदुओं के लिए या फिर जो कंट्रोवर्शियल टॉपिक होते हैं उन पर खुलकर बोलता है, भले ही उसे कितना ही ब्लैकलिस्ट मिले, जो कि जनरली इन्फ्लुएंसर नहीं करते, लेकिन Elvish Yadav करता है, जिस कारण एल्विश से एक बड़ा हिस्सा काफी ज्यादा नफरत भी करता है और काफी ज्यादा एल्विश को हेट भी करता है। लेकिन यहीं पर जो उसे सपोर्ट करते हैं, उसे दिल से पसंद करते हैं, वो हर हाल में एल्विश को ही सपोर्ट करते हैं। इनफैक्ट अगर मैं कहूँ तो जो भी एल्विश को सपोर्ट करते हैं वो एल्विश के प्रति kattar हैं, जो सभी लोग मिलकर बनाते हैं एल्विश का kattar fan base. Elvish का नाम भले ही मीडिया में कितना ही बदनाम हो जाए किसी भी कारण, किसी भी कंट्रोवर्सी के कारण, लेकिन ये जो उसका कल्ट फैन बेस है उसे हमेशा ट्रेंडिंग और चर्चे में रखता है। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में जो भी मैंने बात कही है वो सिर्फ हवा में नहीं कही है। मैं भी खुद दो साल से Elvish Yadav को स्टॉक कर रहा हूँ, उसके सारे व्लॉग देखता हूँ और उसकी सारी वीडियोस भी देखता हूँ, तब जाके मैंने ये एनालाइज किया है और आपको बता रहा हूँ। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो Elvish Yadav के ऊपर जरूर पसंद आई होगी। और हाँ, एक और बात दोस्तों, अगर आप Elvish Yadav के फैन हो या फिर उसके हेटर हो तो इस वीडियो में ना तो मैंने Elvish Yadav को सपोर्ट किया है, ना ही Elvish Yadav की इमेज नेगेटिव बताई है। बस हमने Elvish Yadav को थोड़ा डिकोड करने की कोशिश की है, जो कि मैंने दो साल में उसे एनालाइज किया है। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आने वाली वीडियोस और भी अमेजिंग होने वाली है। इस तरह की वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।